Hello students, welcome again eazy maths. आज हम करेंगे 10th क्लास का Case Study 2। जी हाँ, ये hpbose से जो Model Test Paper है उसका ये Case Study 2 है। बहुत से स्टूडेंट्स का मैसेज आया है कि Case Study 2 बनाया जाए, तो उसी को बना रहा हूं मैं। मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है कि इसको आपके समक्ष लाने की। उम्मीद करता हूं आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे ताकि सभी स्टूडेंट्स को इसका बेनिफिट मिल सके। ये दोनों लैंग्वेज में मैंने यहाँ ले लिया है, ये हिंदी और इंग्लिश। तो आप किसी भी लैंग्वेज में आप पेपर दे रहे हैं, लेकिन आंसर तो एक जैसा ही होगा। तो एक बार इसको हम रीड कर लेते हैं। देखिए, आपके पास है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में ब्रिटिश शासन के अंत के बाद में भारत की साक्षरता पर छह गुना वृद्धि हुई है। फिर भी एक रिपोर्ट के अनुसार भारत में निरक्षर लोगों को दुनिया की सबसे बड़ी आबादी है। राम ने मजदूर से दस रुपए गहराई तक का कुआं खोदने का कहा। श्रम शुल्क जो कि पहले मीटर का डेढ़ सौ रुपये और प्रत्येक बाद के मीटर का पचास रुपये, क्योंकि मजदूर अशिक्षित था इसलिए वह पूरे काम के लिए पाँच सौ पचास रुपये का दावा करता है। देखिए, ये आपके पास चार क्वेश्चन हैं, इन आंसर देने आपने। इंग्लिश में भी आप रीड कर सकते हैं, सेम एज इट इज एक जैसा ही लिखा है। इंग्लिश मीडियम वाले इंग्लिश में रीड करें, हिंदी मीडियम वाले हिंदी में रीड करें। तो देखिए, पहला क्वेश्चन हमारे पास है कि दिए गए कथन से किस प्रकार की श्रेणी बनती है। तो what type of series is formed from the given statement, तो किस प्रकार की सीरीज बनती है, आइए चेक करते हैं हम। तो स्टूडेंट्स, अब हम शुरू करते हैं इसके आंसर। तो पहला क्वेश्चन था हमारे पास, what type of series is formed from the given statement. तो देखिए, हमारे पास क्या बताया गया है कि जो मजदूर है वो दस मीटर खड्डा खोदता है, तो if we write the series for labour charges, अब सीरीज के तौर पर इसको लिखें तो फर्स्ट स्टेप के लिए उसने लिया है डेढ़ सौ रुपया फर्स्ट मीटर के लिए, और अदर मीटर के लिए वो ईच मीटर के लिए लेता है पचास रुपये। तो इस तरह से हमारे पास बनता है ये सीरीज one fifty plus fifty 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 nine time. तो देखिए, and this is clearly not an AP, तो ये एपी शो नहीं होता है, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा पहले क्वेश्चन का ऑप्शन बी नॉट एपी। जी हाँ, बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है, नॉट एपी। अब चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। तो स्टूडेंट्स, ये रहा question number two, what should be the actual amount to be paid to the labour. Labour कितना भुगतान किए जाना था, वास्तविक राशि क्या होनी चाहिए थी। तो उसका देखिए हमारे पास ये हो जाता है कि कॉस्ट फर्स्ट मीटर की वन फिफ्टी है, अब सबसिक्वेंट चार्ज जो है वो पचास रुपए पर मीटर है। तो देखिए टोटल हमारे पास बनता है ये, अ, वन फिफ्टी प्लस नाइन मल्टीप्लाई फिफ्टी। अगर इसको मल्टीप्लाई करें नाइन फिफ्टी को फोर फिफ्टी होता है, फोर फिफ्टी में वन फिफ्टी ऐड करते हैं, हमारे पास बनता है सिक्स हंड्रेड। तो इसका actual amount should be rupees होता है सिक्स हंड्रेड। तो देखिए हमारे पास यहां पर राइट ऑप्शन हो जाता है ऑप्शन बी। जी हाँ, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है रुपीज सिक्स हंड्रेड। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है?
तो देखिए थर्ड क्वेश्चन हमारे पास है, how much money will Ram save if he agree with rupees 550। तो एक्चुअल अमाउंट इज रुपीज 600 है एंड मिसकैलकुलेटेड अमाउंट है rupees 550। So Ram will save rupees 600 minus 550 rupees 50। So इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। जी हाँ, rupees 50 is correct, option A इसका राइट आंसर है। देन क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ चलते हैं। तो स्टूडेंट्स इस केस स्टडी का क्वेश्चन नंबर 4 है, last question. In AP sequence if each term is multiplied by constant k then what will be the new sequence. देखिए यदि एपी, एपी श्रेणी में प्रत्येक पद की एक अचर k से गुणा किया जाए तो नई श्रेणी होगी। तो देखिए एपी होगा, एपी नहीं होगी, कोई नहीं, इनमें से क्या होगा? तो देखिए इसका राइट आंसर है when each term of an AP sequence is multiply by any constant k, किसी भी कांस्टेंट k से किया जाएगा नंबर से, then also the term of the sequence be in AP होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, yes AP option is the correct answer. तो स्टूडेंट्स ये रहा case study 2। Case study 1 ऑलरेडी मैंने अपलोड कर दिए हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां जाकर चेक कर सकते हैं। और स्टूडेंट्स इस वीडियो के लिए एक लाइक तो बनता है क्योंकि ये वीडियो जो है आपकी रिक्वेस्ट पर बनाया है मैंने। तो देखिए इस चैनल पर अगर आप 10th क्लास के स्टूडेंट हैं और एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो मैथ सेक्शन आपको मिलने वाला है इस चैनल पर। जी हाँ, दो दो नंबर के क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी अपलोड किए हैं, आप चेक कर सकते हैं। 5 नंबर के आपको मिलने वाले हैं, एक या दो दिन में कंटिन्यू आज ही ये वीडियो बना दूंगा, नेक्स्ट डे आपको मिल जाएंगे 5-5 नंबर के क्वेश्चन। और बड़ी बात यह है कि आपको इसी चैनल पर mcq, जी हाँ, प्रत्येक चैप्टर से mcq मिलने वाला है और 5 क्वेश्चन, कम से कम 5 क्वेश्चन मल्टी चॉइस क्वेश्चन के आपको डेली इस वीडियो पर मिलने वाले हैं। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और वीडियो को जरूर शेयर करिए ताकि सभी स्टूडेंट्स को इसका बेनिफिट मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक have a nice time and study करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, क्योंकि बढ़ेगा इंडिया तभी तो आगे बढ़ेगा इंडिया। Thank you.